सो Hello dosto, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे rp max करने के एक ऐसे तरीके के बारे में जिसके अंदर आप पहले ही दिन rp max कर पाओगे और साथ में जो आपने uc स्पेंड की है rp max करने में वो भी आपको वापस मिल जाएगी। तो हाँ, बिल्कुल होगा ऐसा, बट इसके लिए आपको समझना होगा RP activity pack. तो पूरी वीडियो ध्यान से देखना, तभी आपको समझ में आएगा कि RP activity pack होता क्या है और इससे क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो जो लोग rp max करते थे उन्हें ये पता ही होगा कि दस हज़ार uc लग जाते हैं करीब पूरी rp max करने में, क्योंकि यहाँ पर हंड्रेड रैंक है और यहाँ पे हर एक rp पॉइंट की वैल्यू एक uc से है, तो टोटल दस हज़ार uc आपके लग जाएंगे। तो अभी तो यहाँ पर आपको मेरी इक्यासी rp दिख रही होगी, बट मैं आपको ये rp pack भी खरीद के दिखाऊंगा और इसको आपको rp के बीच में, यानी कि जब आपकी पचास rp रैंक होगी, हो बीस हो तीस हो, तब आपको कैसे कैलकुलेशन करनी है कि आपको पता चल जाए कि कितने activitypack खरीदने पड़ेंगे जिससे आपकी एक भी uc वेस्ट ना हो और साथ में आपके rp भी मैक्स हो जाए। तो अब चलते हैं सीधा RP activity pack पे। इसके लिए आपको जाना होगा rp वाले सेक्शन में। तो जो भी आपका करंट रॉयल पास चल रहा होगा उस वाले सेक्शन में चले जाना और फिर यहाँ आपको लेफ्ट हैंड साइड पे अपर कॉर्नर पे दिखेगा एक गिफ्ट वाला ऑप्शन, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर वहाँ आपको चार पांच पैक्स दिख जाएंगे, उसमें जो सबसे पहले वाला है वो है RP activity pack. तो यहाँ पर जैसे ए वन activitypack लिखा हुआ है, इस पर मैं चले जाता हूँ और आपका जो भी रॉयल पास चल रहा होगा, जैसे ए थ्री रॉयल पास चलेगा, ए फोर, तो वहाँ पे यही लिखा आएगा A three activity pack, A four activity pack, तो ऐसे ही लिखा आएगा कुछ, तो उस पर ही चले जाना। अब यहाँ पर आपको लेफ्ट हैंड साइड पे एक क्रेट दिखेगा जिस पे लिखा हुआ बाय पैक थाउजेंड uc. तो एक क्रेट आपका होगा थाउजेंड uc का, जिसको मैं आपको यहाँ पर परचेस करके भी दिखा देता हूँ। तो जैसे ही इसे परचेस करने पर जाएंगे हम, यहाँ पे लिखा हुआ आएगा। अब जैसे कि मैंने आपको पहले rp दिखाई थी अपनी इक्यासी थी, तो यहाँ पे लिखा हुआ भी आ रहा है कि इस पैक को खरीदने के बाद इक्यानवे rp हो जाएगी, यानी कि हमें थाउजेंड rp पॉइंट्स मिलेंगे इससे, जिससे हमारे दस rp रैंक बढ़ जाएगी तुरंत। और इसके बाद हमें दो क्लासिक क्रेट कूपन भी मिलेंगे। तो यहाँ पर हमें दस rp रैंक के साथ दो क्लासिक क्रेट कूपन भी मिल रहे हैं। और यहाँ पे एक और चीज़ मेंशन की गई है, जो आपके थाउजेंड uc है वो काउंट हो जाएंगे एक्टिविटी पॉइंट्स रिबेट प्रोग्रेस की तरफ। तो अब ये रिबेट प्रोग्रेस क्या है ये मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी मैं यहाँ पर आपको इसे परचेज़ करके दिखा देता हूँ। तो जैसे मैं इसे परचेज़ करूँगा यहाँ पर, तो देखो अभी मुझे मिल गए यहाँ पे थाउजेंड rp पॉइंट्स और साथ में दो क्लासिक क्रेट कूपन। और जो मैंने यहाँ पर आपको इक्यासी रैंक दिखाई थी वो यहाँ पर हो गई है इक्यानवे। तो यहाँ पर जो भी इक्यानवे रैंक तक के रिवॉर्ड्स थे वो सारे अनलॉक हो चुके होंगे और उन्हें जाकर हम इजीली कलेक्ट कर सकते हैं। बट उससे पहले यहाँ पर एक मैसेज आया है, successfully activated है मिशन एक्टिविटी पॉइंट्स रिबेट। तो अब ध्यान से देखना, अब सारी डिटेल बताऊंगा मैं आपको। अब यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है पॉइंट रिबेट एक्टिवेट होने के बाद हमारे जो rp पॉइंट्स हैं, सिर्फ और सिर्फ वही वाले rp पॉइंट्स जो हम मिशन कंप्लीट करके कलेक्ट करेंगे मिशन एक्टिविटी पॉइंट्स की तरफ, तो इनका जो रेशियो रहेगा वो होगा वन इस टू वन, जिसका मतलब हमारा कोई भी मिशन इसके बाद कंप्लीट होगा हंड्रेड rp पॉइंट्स वाला, तो यहाँ पर आपको हंड्रेड rp पॉइंट्स की प्रोग्रेस देखने को मिल जाएगी आउट ऑफ थाउजेंड, जो कि यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको दिख भी रहा होगा जीरो आउट ऑफ थाउजेंड लिखा हुआ है, जिसके अंदर हमारे rp पॉइंट्स काउंट होंगे जो भी हम मिशन कंप्लीट करके rp पॉइंट्स कलेक्ट करने वाले हैं वो सारे। और बाकी अगर हम प्रीमियम क्रेट खोलते हैं, क्लासिक क्रेट खोलते हैं या फिर दूसरे तरीके से कोई भी rp पॉइंट लेते हैं तो वो यहाँ पर काउंट नहीं होगा।
और इसके बाद जैसे आपका आरपी का सिंपल सा यहाँ पे लोगो दिखता था, तो वो इस activitypack को ख़रीदने के बाद यहाँ पर मिशन एक्टिविटी पॉइंट्स के रूप में बदल जाएगा और कुछ ऐसा यहाँ पे लोगो दिखना शुरू होगा। और अब वापस से आरपी में जाके देखते हैं तो जो अपनी 81 रैंक थी वो 91 हो गई है और जो अपने मिशंस थे तो वहाँ पे जो लोगो मैंने आपको बताया था वो भी बदल चुका है। और यहाँ मिशन के नीचे भी आपकी रिबेट प्रोग्रेस काउंट हो रही है। तो यहाँ पर आपको दिखती रहेगी कि कितने आपके आरपी पॉइंट्स बच रहे हैं थाउजेंड में से कलेक्ट करने, जिससे कि आपको थाउजेंड uc वापस मिल जाए। और अब जैसे ही आप थाउजेंड आरपी पॉइंट्स के मिशन कंप्लीट कर लेते हो, यानी कि इतने मिशन जिससे आपके थाउजेंड आरपी पॉइंट्स बन जाएँ, तो तब आपकी यहाँ पर रिबेट प्रोग्रेस थाउजेंड पूरी पूरी दिखाई देगी और आपको लॉबी में ही एक क्रेट देखने को मिल जाएगा मिशन activitypack का, जैसे यहाँ पर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो कलेक्ट वाले बटन के ऊपर टैप करके देख लेते हैं। अब यहाँ पे आपको ये रीडायरेक्ट कर देगा मिशन activitypack की तरफ। और अगर यहाँ पे आप पॉइंट चेक करोगे तो मेरे और रखे हैं वन थाउजेंड एंड टेन, जिससे पहला जो ऑप्शन आ रहा है थाउजेंड uc कलेक्ट करने का वो अनलॉक हो चुका है। और इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख लो हमें थाउजेंड uc वापस मिल जाएगी, जिसका मतलब यहाँ पर मुझे थाउजेंड आरपी पॉइंट्स भी मिल गए थे जो मैंने आपको पहले दिखाए थे। और एक दो दिन में ही मैंने मिशन कंप्लीट कर लिए तो मेरा यहाँ पर थाउजेंड आरपी पॉइंट्स भी हो गए, जिससे कि अपने को थाउजेंड uc भी वापस मिल गई। तो यहाँ पर मैंने आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाया है कि कैसे आपको RP activity pack purchase करना है और उससे अपनी आरपी हंड्रेड रैंक तक कैसे मैक्स आउट कर देनी है। और फिर मैंने आपको यहाँ पर थाउजेंड uc वापस मिलते हुए दिखा दिए। और अगर आपको पहले दिन आरपी मैक्स आउट करनी होगी तो उसी दिन आप दस के दस RP activity pack खरीद सकते हो। बस आपके पास होनी चाहिए अकाउंट में दस हज़ार uc और वो आपको पूरे के पूरे वापस भी मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपकी पहले ही दिन आरपी मैक्स आउट हो जा रही है और इसे आप फ्लेक्स भी जल्दी कर पाओगे बाकियों से, और जितनी भी आपने uc लगाई वो सब आपको वापस मिल जाएगी। और अगर आपके मन में सवाल ये होगा कि यहाँ पर दो हज़ार पॉइंट्स मेरे कैसे दिख रहे हैं, तो मैंने यहाँ पर दो activitypack खरीदे थे जिससे कि मेरी पूरी पूरी मैक्स आउट हो गई थी। अब आप सोच रहे होंगे मेरी तो एट्टी वन आरपी रैंक थी, तो दो खरीदते ही एक सौ एक हो गई, अब ये कैसे हो सकता है? तो अब बात करते हैं उन सारे प्लेयर्स की जो शुरू में तो आरपी मैक्स आउट नहीं कर रहे, बल्कि वेट कर रहे हैं किसी uc स्पेंडिंग इवेंट का, जिससे कि आप uc स्पेंड करो और आपको कुछ रिवॉर्ड्स मिल जाएं। जैसे कि रिसेंटली अभी एक ब्लैक फ्राइडे सेल चल रहा है जिसके अंदर दस हज़ार uc स्पेंड करने पर, यानी कि खर्च करने पे आपको मिल जाएगा एक बड़े वाला मटेरियल। और जैसे कि अभी bgmi में ए थ्री आर पी आ चुकी है तो मैंने पूरी हंड्रेड तक मैक्स आउट कर ली है। तो बेशक आप शुरुआत में यहाँ पर दस हज़ार uc लगा सकते हो और उससे मैक्स आउट भी हो जाएगी। बाद में मिशन कंप्लीट करने के बाद आपको अपने दस हज़ार uc भी वापस मिल जाएंगे। और यहाँ पर अभी दस हज़ार uc स्पेंड करने पर एक मटेरियल भी मिल रहा है। तो मैंने जैसे कि मैक्स आउट किया है, यहाँ पर मेरी दस हज़ार uc स्पेंड हो गई है। और यहाँ से जो मिनी मटेरियल्स मिले हैं उससे अपना पूरा मटेरियल बन गया है। तो ये ट्रिक आप लगा लेना जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिवॉर्ड्स मिल जाएंगे। बट अब ये ट्रिक आप ए फोर आर पी में अप्लाई करना। इसके बाद चलते हैं वापस से उन प्लेयर्स की तरफ जो कि अपने बीच में कोई आरपी मैक्स आउट करते हैं। जैसे कि मान लो उनके पास सिक्सटी आरपी पॉइंट्स हुए, सेवेंटी आरपी पॉइंट्स हुए या फिर सेवेंटी थ्री हुए, ऐसे में क्या करना है, कितने activitypack खरीदने हैं जिससे कि आपकी rp मैक्स आउट हो जाए और कोई uc भी वेस्ट ना हो। तो अब इस पॉइंट को ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ। अब जैसे कि आपने एक RP activity pack खरीद रखा है तो इसका मतलब आपके पास 1000 rp पॉइंट्स आगे कलेक्ट करने का ऑप्शन होगा, इसलिए आपने ये RP activity pack खरीदा है। और अब आपको कैसे जानना है कि आपके पास 1000 rp पॉइंट्स बचे हुए हैं कलेक्ट करने को। जैसे कि मेरा एग्जांपल ले लो, मेरे पास यहाँ पर 81 रैंक हो रखी थी ना, मैंने आपको शुरू में दिखाई थी। तो यहाँ पर मैंने चेक कर लिए थे मिशन में आकर के कि मेरे यहाँ पर कितने मिशंस बचे हुए हैं अभी और मुझे अभी कितने rp पॉइंट्स मिल सकते हैं पूरी rp के दौरान। तो मैं यहाँ पे आपके लिए सिंपल कर देता हूँ। अब एक वीक में आपको टोटल 800 rp पॉइंट मिलते हैं, ये फिक्स्ड है। और अगर आप डेली खेलते होंगे तो यहाँ पर एक रिपीटेबल मिशन है, वो अगर आपका पूरा कंप्लीट हो जाता है तो आपको मिल जाएंगे पूरे 1100 rp पॉइंट्स। तो अब यहाँ पर मेरा एग्जांपल है, मैं डेली प्लेयर नहीं हूँ, इसके लिए मुझे यहाँ पर 800 पॉइंट ही लेके चलूँगा मैं। तो जैसे मेरे दो वीक के बचे हुए आठ दूनी सोलह, सोलह सौ पॉइंट्स तो वीक अनलॉक होने के बाद मिलेंगे। अभी मेरे पास कुछ वीक 5 के मिशन भी बचे हुए हैं, तो इनको भी मैंने काउंट किया था, तो मेरे यहाँ पर 2000 से ऊपर ही पॉइंट्स बन रहे थे। और साथ में मेरे कुछ पिछले वीक के मिशंस भी बचे हुए थे, तो उन सबको काउंट करके यहाँ पे ज़्यादा ही हो रहे थे। और मुझे मैक्स आउट करने के लिए 2 क्रेट तो खरीदने पड़ेंगे, जिससे कि मुझे ये कैलकुलेट करके रखना है कि 2000 rp पॉइंट्स आगे मिल भी जाएंगे या नहीं। तो अगर मान लो आपकी 65 यहाँ पर रैंक है और सेम यहाँ पर मेरी वाली सिचुएशन है और इतने ही मिशंस बचे हुए हैं जितने यहाँ पर मेरे आपको दिख रहे होंगे। तो जैसे मैंने यहाँ पर 65 रैंक का एग्जाम्पल लिया, तो आपको अब 4 activitypack खरीदने होंगे इस हिसाब से, जिसका मतलब आपके पास टोटल 4000 rp पॉइंट्स आगे कलेक्ट करने का ऑप्शन होना चाहिए। तो इस सिचुएशन में क्या करना है, आपको अपने वीक वाले मिशंस पे जाना है और देखना है आपको कितने मिशंस बचे हुए हैं। और यहाँ के टोटल काउंट करने के बाद आपको सीजन चैलेंज में भी चले जाना है, क्योंकि वो भी काउंट होंगे रिबेट प्रोग्रेस की तरफ। तो इसलिए आपको टोटल काउंट करके 4000 या फिर 4000 से ज़्यादा पॉइंट्स होने चाहिए, तब आप ये टोटल 4 activitypack परचेस कर सकते हो, वरना मत करना। उसकी जगह आप ये करो कि पहले अपनी पूरी 70 rp कर लो या फिर 70 से 71 हो जाती है तो भी कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद आप वापस से कैलकुलेट करो वीक मिशंस और सीजन चैलेंज में कितने आपके rp पॉइंट्स बच रहे हैं, तब जाकर आप 3 RP activity पॉइंट खरीदोगे, उससे आपकी rp मैक्स आउट होगी और फिर आपको uc back भी मिल जाएगी। तो ऐसे कुछ आपको ये पूरी प्रोसेस करनी है, तब जाकर आप RP activity pack खरीदोगे, तब आपके ये फ़ायदे में रहेगा और तभी आपको अपनी पूरी uc वापस मिल जाएगी। तो यहाँ पर सबसे ज़रूरी क्या है, आपको कैलकुलेट कर लेना है पहले ही कि आपके पास कितने rp पॉइंट्स बच रहे हैं। तो आशा करता हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। अगर है तो इस वीडियो को Like करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में पबजी और bgmi के नए अपडेट और टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।